Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं करंट अफेयर। करंट अफेयर की ये हमारी जो है अट्ठारहवीं video है, ठीक है। अगर आपने हमारी पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, और अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी जो है प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां पर आपको जो है पेपर 1 के सभी टॉपिक्स पर वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये video अगर आपको पसंद आती हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी वीडियोस की update और एकेडमिक जितने भी अपडेट्स आती हैं वो सब आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. पहला जो क्वेश्चन है आज का वो ये है, ये है कि 30 मार्च 2021 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री द्वारा वर्चुअल माध्यम से आनंदम, ठीक है, Anandam the centre for happiness का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ठीक है, द सेंटर फॉर हैप्पीनेस। तो इसका सही जो आंसर है वो है आईआईएम जम्मू, ठीक है, आईआईएम जम्मू में किया गया है, Indian Institute of Management Jammu. तो इसका ये करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत प्रौद्योगिकी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए एक स्वतंत्र निकाय के रूप में स्थापित किया जाएगा। ठीक है, क्या स्थापित किया जाएगा? तो उसके लिए स्थापित किया जाएगा राष्ट्रीय राष्ट्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी यंत्र, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि राष्ट्र नई शिक्षा नीति के तहत जो है आईआईटीआई की भी स्थापना की जाएगी। क्या है ये आईआईटीआई? इसका पूरा फुल फॉर्म है Indian Institute Indian Institute of Translation and Interpretation, ठीक है, एंड इंटरप्रिटेशन। तो ये ये चीज़ आपको याद रखनी है। और ये क्यों स्थापित किया गया है? इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जो बड़ी बड़ी किताबें होती हैं उनको ना सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में बल्कि हिंदी, संस्कृत, उर्दू, फारसी सभी लैंग्वेज में जो है अनुवाद किया जाएगा, ठीक है। और ये कार्य कौन करेगा? ये करेगा Indian Institute of Translation and Interpretation, ठीक है। होता यह है कि बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है कि जो बुक्स होती हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही होती है, तो अब जो है उसे अन्य भाषाओं में भी अनुवाद किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी?
विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये क्वेश्चन जो है ऑलरेडी पूछा गया exam में, ठीक है, तो मुझे दिखा इसलिए मैंने इसको जो है इस video में इंक्लूड कर लिया। तो देखिए video पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है, और चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लें। और इसकी पीडीएफ, पीडीएफ के बारे में बता दूं आपको, पीडीएफ कई लोग कमेंट में भी कहते हैं, तो पीडीएफ के लिए आपको जो है हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, ठीक है, study with us पीडीएफ, ठीक है, बिना स्पेस के आप ऐसा लिखेंगे टेलीग्राम पे जा करके, हमारे चैनल का जो लोगो है, ठीक है, गोल सा, वो आ जाएगा और बस वही है हमारा चैनल, उसको ज्वाइन कर लेना, वहीं पर आपको जो है पीडीएफ वगैरह मिलेंगी, ठीक है। तो आ, सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? विश्व आ, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना जो की गई थी वो की गई थी रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। पूछे कब की गई थी, तो सन 1921 में, सन 1921 में इस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुनर हाट, हुनर हाट जो है ये कार्यक्रम का आयोजन किस मंत्रालय द्वारा किया जाता है? हुनर हाट कार्यक्रम का आयोजन किस मंत्रालय द्वारा किया जाता है? तो इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय जो है इसके द्वारा हुनर हाट कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। और कहाँ किया गया तो ये भी आपको याद रखना है, दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में। और दिल्ली में कहाँ पे किया गया तो याद रखें प्रीतमपुरा में, ठीक है, प्रीतमपुरा। कब से कब तक किया गया तो ये भी आपको याद रखना है, 11 से लेकर 22 नवंबर तक, ठीक है, 11 से लेकर 22 नवंबर तक जो है इसका आयोजन किया गया था, ठीक है, दिल्ली में प्रीतमपुरा में 11 से लेकर 22 नवंबर के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी, ठीक है, एनजीटी जिसका फुल फॉर्म होता है national green tribunal, national green tribunal ने किस राज्य में आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए निर्देश जारी किए हैं? तो ये निर्देश जारी किए गए हैं राजस्थान के, राजस्थान के लिए, ठीक है, राजस्थान इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ये निर्देश जो है जारी किए गए हैं। और राजस्थान में मैं आपको बता दूं दो आर्द्र भूमि रामसर क्षेत्र हैं, ठीक है, जिनको अभी जो है रामसर अभिसरण के अंतर्गत लिया गया है। तो कौन-कौन से हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं, exam पॉइंट ऑफ व्यू से सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सभी रामसर साइट्स जो हैं आपको याद होनी चाहिए जो हाल ही में जो है शामिल की गई हैं, ठीक है, exam में काफ़ी पूछी जाती हैं ये। तो आ, कौन सी हैं वो? पहला है केवला देव, ठीक है, केवला देव राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, और दूसरा है सांभर झील, सांभर झील। ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो इसका सही जो आंसर है वो है इलाहाबाद। ठीक है, इलाहाबाद मैंने लिख दिया, यहाँ पर प्रयागराज लिख लेना। ठीक है, प्रयागराज। इलाहाबाद का नाम बदल चुका है, अब इलाहाबाद नहीं है, अब हो गया है प्रयागराज। ठीक है, तो प्रयागराज में जो है राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय बनाया जाएगा, जिसका शिलान्यास किसने किया? तो भारत के राष्ट्रपति ने। ठीक है, राष्ट्रपति कौन है इस समय? राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद। क्या आप मुझे बता सकते हैं भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं? ये आपके लिए क्वेश्चन है आज का। ठीक है, बताइए जरूर कि कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा महेंद्र प्रताप सिंह, राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास प्रधानमंत्री द्वारा कहाँ किया जाएगा? ठीक है, या कहाँ किया गया है, ठीक है ना, जाएगा नहीं, किया गया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अलीगढ़ में जो है इस राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया जाएगा, जिसका नाम होगा राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नाम पर। ठीक है, और इसका जो नींव रखी गई है वो रखी गई है 14 सितंबर 2021 को। ठीक है, प्रधानमंत्री के द्वारा, ठीक है ना, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। ठीक है, और कौन है ये राजा महेंद्र प्रताप सिंह? तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। ये हैं राजा हैं हाथरस जिले के, हाथरस जिले के, हाथरस जिले में एक जगह है जिसका नाम है मुरसान। ठीक है, मुरसान, तो मुरसान रियासत के ये राजा थे, इन्हीं के नाम पर जो है ये राज्य विश्वविद्यालय जो है स्थापित किया जाएगा। ठीक है, ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। ठीक है, और अगर आप तैयारी कर रहे हैं ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी पहले की सभी वीडियोस को देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उसे ज़रूर देखें। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.